नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। study for civil services के ऐप से कोई भी test series, कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ अगर आप परचेस करते हैं और उसमें कूपन कोड लगा देते हैं पेमेंट करने से पहले अप्लाई कूपन की जगह पे Gyan sir, स्मॉल लेटर में है सब बिना किसी स्पेस के, ये कूपन कोड लगा के 50% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। 31 मई तक है ये सिर्फ और सिर्फ ऐप वाले कोर्सेज में एप्लीकेबल है ये, ठीक है। तो study for civil services में कई सारी test series हैं, ukpsc है, bpsc है, uppcs है, ro aro है, beo वाली है, है ना। test पीडीएफ में कई सारी पीडीएफ होती हैं और कोर्सेज में भी कई सारे कोर्सेज, स्टडी मटेरियल और वीडियो कोर्सेज भी हैं। UPPCS एग्रीकल्चर सर्विसेज वाला भी कोर्स है, कई सारे और कोर्स आने वाले हैं इसमें।
Hello everyone, welcome you all to study for civil services. और आज के इस लेक्चर में हम लोग मार्च मंथ के हिंदी मीडियम में PIB के समरी को कंप्लीट करने वाले हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि जनवरी 2024 और फरवरी, इन दोनों महीनों को मैंने कंप्लीट करवा दिया है PIB समरी में। हाँ, डिटेल में मैंने करवाया है, लेकिन सारे आर्टिकल्स नहीं कराए क्योंकि सारे आर्टिकल्स को अगर आपको चाहिए तो उसके लिए आपको ज्वाइन करना पड़ेगा हमारा पेड ग्रुप। ठीक है, तो इसमें भी वही सेम रहेगा। आप लोगों को मैं यहाँ पे बता दूं कि आप लोगों को इस चीज के लिए जो है पेड ग्रुप है ये वाला, इन नंबर्स पे कॉल करके आप पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए इन नंबर्स पे आपको सारी की सारी मिल जाएगी। तो अगर आप पेड ग्रुप ज्वाइन कर लेते हैं तो सारी इंफॉर्मेशन आपको वहीं पर ही मिल जाएगी। और फिर आज हैं हमारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। अब क्या आर्टिकल्स हैं उनको वन बाय वन देखते जाते हैं। जैसे कि ऊर्जा दक्षता के ऊपर है, ऊर्जा दक्षता सूचकांक आया है इसलिए, भूचुंबकीय तूफान आया, प्रोजेक्ट ऑडिसर्व कॉमर्स के लिए, लक्ष्मण व्यायाम जीवन शैली के ऊपर, जन्म दोष के ऊपर, आईएनएस जटायु जटायु, स्वच्छता ग्रीन लीफ। तो ऐसे काफी सारे आर्टिकल्स हैं जिसको अब हम इस वाले पूरे टॉपिक में जो है वो कवर अप करेंगे। काफी सारे आर्टिकल्स हैं, एक एक करके उनको कवर करते जाएंगे। आप देख सकते हो कितने सारे आर्टिकल्स हैं। इस पूरी पीडीएफ में आपको सारे आर्टिकल्स मिल जाएंगे। तो आप सभी बच्चों से ये गुजारिश है कि इन आर्टिकल्स को आप अगर चाहते हो कि पूरी तरीके से पढ़ना है, करीब सौ आर्टिकल से देख सकते हो आप। तो इन सौ आर्टिकल्स के लिए अगर आपको सीधा इसमें भी पढ़ना है तो आप इसकी पीडीएफ ले लो, ठीक है। उससे बहुत बच्चों को आसानी हो जाती है कि भाई क्या है कैसे है। तो आसानी आसानी रखने के लिए आप ये कर सकते हो। बाकी मैं आपको यहाँ पर समझा ही रही हूँ। इसमें सबसे पहला मैं ऊर्जा दक्षता ब्यूरो के बारे में बताऊंगी, क्योंकि ऊर्जा दक्षता ब्यूरो ने एक सूचकांक भी निकाला है। ऊर्जा दक्षता जो है एक मार्च को बनाई गई थी। जैसे एक फरवरी को मैंने आप लोगों को इंडियन कोस्ट गार्ड के बारे में पढ़ाया था।
राइट, कि उसका स्थापना दिवस था। इसी प्रकार से 1 मार्च को ऊर्जा दक्षता ब्यूरो का स्थापना दिवस था, जो कि ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2001 के तहत बनाई गई है, जो ऊर्जा से जुड़ी हुई सारी नीतियाँ और कार्यक्रम को लागू करती है, जिसमें यह बताया जाता है कि ऊर्जा को कैसे संरक्षित किया जा सकता है, और यही फिर आगे अपना सूचकांक भी निकालती है, ठीक है, जो कि ये बताती है कि कौन से राज्य ने ऊर्जा के ऊपर नीति, कार्यक्रम और निवेश में किस प्रकार से सहायता करी। वो अलग-अलग पैंसठ गुणात्मक, मात्रात्मक और परिणाम आधारित संकेतों का उपयोग करके राज्यों को अलग-अलग प्रकार से विभाजित करती है। राज्य और केंद्र शासित दोनों को ही जो है वो बताती है कि कौन इसमें ऊर्जा को संरक्षित करने में सबसे तेज राज्य रहा, सबसे अव्वल रहा है। तो उसमें कर्नाटका जो है इनके हिसाब से इस 2023 का, क्योंकि 2024 तो चल रहा है, तो 23 का सूचकांक आया है और 23 के सूचकांक के हिसाब से कर्नाटका वो राज्य है जो कि काफी सफल रहा है एनर्जी को बचाने में, ऊर्जा को संरक्षित करने में, जो कि बहुत जरूरी भी है। तभी तो ऊर्जा बचेगी, तभी तो आगे आने वाली जनरेशन के भी काम आएगी और जो दिक्कतें हो रही हैं उससे बचा जा सकेगा। तो ये उसी के लिए, ठीक है भाई। बढ़ते हैं हम सभी लोग इससे आगे। अगला आर्टिकल हम लोगों का है, अप्रैल 2023 में आया तीव्र भूचुंबकीय तूफान, ठीक है। तो इसमें यहाँ पर जो सूर्य से गैस निकलती है उस सब के माध्यम से एक जो है भूचुंबकीय तूफान जो है वो देखा गया था, ठीक है। बस उसी के ऊपर है, ज्यादा डिटेल में नहीं है पढ़ने के लिए, बस छोटी सी बात है कि ऐसा एक तूफान आया था, ठीक है। ऐसे ही हमारा अगला आता है प्रोजेक्ट ऑडिसर्व। बहुत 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 जरूरी है ये वाला, इस पे जो है कई बार सवाल पूछ, पूछ लिए जाते हैं कि ये जो है प्रोजेक्ट ये क्या है, इसका क्या इम्पोर्टेंस है, ऐसा सवाल जो है वो पूछ लेते हैं। तो प्रोजेक्ट ऑडिसर्व को हम लोग स्टार्ट करते हैं। प्रोजेक्ट ऑडिसर्व हमारे जो मिनिस्टर हैं धर्मेंद्र प्रधान, जो स्किल डेवलपमेंट के मिनिस्टर है, उन्होंने इसका स्टार्ट करा है। ये उड़ीसा के लिए स्टार्ट किया गया है, युवा स्नातकों को वित्तीय सेवा क्षेत्र में रोजगार दिलवाने के लिए इसको शुरुआत किया गया है, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ उसी इलाके में किया गया है। सिर्फ कहाँ पर? ओडी है ना, ओडी का मतलब ही क्या है? ओडिशा, राइट। ओडिसर्व के तहत ओडिशा में 1100 छात्रों को प्रशिक्षित किया जा चुका है और उनको इसी में ही जो है वो नौकरियाँ भी दी जाएँगी। तो ओडिसर्व के नाम से इसको शुरू किया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अच्छा है, एग्जाम में बन सकता है इससे सवाल, तो इसको जरूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। जो मैंने बता दिया वो पढ़, वो पढ़ के जाना, उतना ही, उससे ज्यादा नहीं है आपको जरूरत पढ़ने की, जितना मैंने बताया है उतना ही दिमाग में रखिएगा। ऐसे ही अगला आता है।
डिजिटल कॉमर्स के लिए ओपन नेटवर्क बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसे ओपन ओ एन डी सी भी कहते हैं, ओपन नेटवर्क डिजिटल कोऑपरेशन। तो डिजिटल कॉमर्स के लिए है, जो कि 8000 पंजीकृत किसान उत्पादक संगठनों एफपीओ फार्मर प्रोड्यूसर्स ऑर्गेनाइजेशन में से लगभग 5000 को ऑनलाइन उपज बेचने के लिए ओएनडीसी पंजीकृत पे जो है ना वो पंजीकृत कराया गया, उस पूरे पोर्टल पे उनका रजिस्ट्रेशन जो है वो करवा दिया गया है। तो इस सबसे हुआ क्या है, ओएनडीसी जो है ना वो यहाँ पर जो भी उद्योग मंत्रालय है उसके तहत सारी चीजों को यहाँ पर देखती है। तो ओएनडीसी यहाँ पर खुले नेटवर्क के आधार पे काम करता है, जिसमें सारे खरीदार विक्रेता उनसे आकर के जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो उसमें तीन वर्षों के लिए एफपीओ अठारह लाख रुपए तक की वित्तीय सहायता जो है उनको वो दी जाएगी हमारे फार्मर्स को। तो ये इसका पूरा एक लाभ रखा गया है। ऐसे ही है व्यायाम समुद्र लक्ष्मण, ठीक है। अब भारत और मलेशिया के बीच में एक अभ्यास है जिसका नाम है समुद्र लक्ष्मण। ये भी जरूरी है, एग्जाम में सीधा पूछा जा सकता है। जैसे आप लोग पढ़ते हो भारत और नेपाल के बीच में, उनके बीच में कौन सी होती है, सूर्य किरण, है ना। ऐसे ही जो यूएसए है उनके साथ हम लोग कौन सी करते हैं, युद्ध अभ्यास मालाबार, वज्र प्रहार, ये सब हम करते हैं ना उनके साथ। इसी प्रकार से ये सब जो हम करते हैं देशों के साथ, इसे द्विपक्षीय अभ्यास कहते हैं। तो भारत और मलेशिया के साथ हमने व्यायाम एक्सरसाइज, ये जो बेसिकली ये अभ्यास है, इस अभ्यास का नाम क्या है, समुद्र लक्ष्मण, ठीक है। ये हमारी भारतीय नौसेना और मलेशियाई नौसेना के बीच में ये किया जाता है, ठीक है भाई। अगला है सतत जीवन शैली के प्रोत्साहन पर ध्यान देना। यूएन पर्यावरण की जो सभा है, यूएनईए एनवायरमेंट के ऊपर, इन्होंने ये बोला है कि भाई जो भारत में या फिर बाकी जगह पर जो एक जीवन शैली होती है उसको हम किस तरीके से अपनाने वाले हैं। तो सतत विकास, सतत विकास क्या होता है, ऐसा विकास करना जिसके माध्यम से आगे आने वाली पीढ़ियों को कभी भी वो चीज का नुकसान ना झेलना पड़े, उसे सतत विकास कहते हैं। तो सतत विकास में जो है सतत जीवन शैली में बढ़ावा देने की जरूरत है। इसमें भारत जो यहाँ पर कह रहा है, जैसे भारत ने एक मिशन स्टार्ट करने के लिए बोला था जिसका नाम रखा है मिशन लाइफ। लाइफ की फुल फॉर्म क्या है, लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट। तो ये जो मिशन यहाँ पे स्टार्ट किया गया है, इसी पे ही ध्यान देते हुए बोला जा रहा है कि इसी को प्रोत्साहित करो। इसी के साथ में श्रीलंका और बोलीविया भी साथ में मिलकर के इसको प्रोत्साहित करने की बात कर रहे हैं। तो इसी के तहत सतत जीवन शैली को बढ़ावा दिया जाएगा। तो यही वही पॉइंट है कि भाई सतत जीवन शैली को यहाँ पर बढ़ावा।
अगला आर्टिकल है हम लोगों का राष्ट्रीय जन्म दोष जागरूकता माह, मतलब कि तीन मार्च को मनाया जाता है। ऐसा बोला जाता है कि भाई दुनिया भर में हर साल छह प्रतिशत ऐसे बच्चे पैदा होते हैं जो जन्म दोषों के साथ पैदा होते हैं, और उसी की वजह से उन नवजात मृत्यु जो है वो भी वो देखने को मिलती है, और मृत्यु दर में करीब चार पॉइंट नौ दशमलव जो है वो दोष बच्चों में देखा जाता है। तो उसको रोकथाम करने की जरूरी है बाधाओं को तोड़ना, जन्म दोष वाले बच्चों के लिए समावेशी समर्थन करने के लिए जागरूकता एक महीना पूरा तीन मार्च तीन को स्टार्ट किया गया है, ठीक है। तो उसी के लिए है पूरा छोटा सा आर्टिकल है, बस आपको बेसिकली ये याद रखना है इस बार की थीम क्या है और इसके लिए जो दिन है वो कौन सा है। दिन और थीम पूछी जाती है सबसे ज्यादा ऐसे एग्जाम्स में। अगला आता है आईएनएस जटायु। देखो अब फिर से एक और शिप आ गई news में। आपको मैंने फेब्रुअरी का जब कवर करवाया था पूरा, तो मैंने आपको उसके अंदर आईएनएस जो है संधायक याद होगा आप लोगों को, संधायक जो है वो पूरी कवर कराई थी कि अभी इसको कमीशन किया, बताया था ना आपको सर्वे करने के लिए, मैंने पूरा एक्सप्लेन किया था। तो उसी प्रकार से अब एक और आई है आईएनएस जटायु, बड़ा इंपॉर्टेंट है। आईएनएस जो जटायु है, इस पे भी अब सवाल सीधा बन सकता है, है ना। तो ये आईएनएस जटायु कहाँ पर है? लक्षद्वीप जो हमारा द्वीप है ना, वहां पर है पूरा। इसकी अभी नहीं बनाई गई, ये पहले से ही है वहां पर। ये जो है मिनिकॉय, मिनिकॉय क्या है देखो ध्यान से समझना, जो हमारा लक्षद्वीप है, ये लक्षद्वीप में सबसे लास्ट में जो पॉइंट आता है ना, सबसे लास्ट द्वीप, लक्षद्वीप की बात करूँ अंडमान की बात नहीं कर रही, तो जो ये लक्षद्वीप है ना उसका लास्ट पॉइंट आता है मिनिकॉय। तो इस मिनिकॉय द्वीप पर ये है सबसे लास्ट में, ठीक है, वो चीज है इसके अंदर सबसे लास्ट में आता है ये। वहां पर इसकी स्थापना की गई थी आईएनएस जटायु की। मिनिकॉय यहाँ पढ़ो, लक्षद्वीप का सबसे दक्षिणी द्वीप है जो संचार की महत्वपूर्ण लाइनों को जोड़ता है, क्योंकि मिनिकॉय के बाद एक एक अलग से देश आ जाता है जिसका नाम है मालदीव्स, सभी लोग जानते हैं इसको। तो यहाँ पर एक स्वतंत्र नौसेना की इकाई को स्थापित किया गया था ताकि सारे परिचालन को अच्छे से कराया जा सके। वहीं पर ही आईएनएस जटायु को जो है वो तैनात किया गया था, ठीक है। तो इसे ये बोला है कि भाई लक्षद्वीप में जो आईएनएस जटायु जब से आई है तब उसका जो पूरा काम करने का तरीका है, लक्षद्वीप की जो महत्वता है वो काफी बढ़ गई है, क्योंकि उससे नजर रखना और परिचालन करना पूरे हमारे नौसेना को काफी आसान पड़ गया है। वैसे लक्षद्वीप के बारे में बता दूं, बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी चल रही थी लक्षद्वीप और मालदीव्स को लेकर के। तो लक्षद्वीप जो है ये भारत का एक अभिन्न हिस्सा है, जिसका पहला नाम लाकाडीव और मिनिकॉय आइलैंड जो है वो हुआ करता था, अब उसका नाम लक्षद्वीप है। और लक्षद्वीप की जो कैपिटल है, राजधानी है, वो कावरत्ती है।
और वहां का जो एयरपोर्ट है वो एक ही है, अगाटी। हाँ, बहुत ज्यादा अभी तक विकास नहीं हुआ है यहाँ पर, क्योंकि उतना ज्यादा ध्यान नहीं दिया गया, काफी दूर पड़ता है, लेकिन अब इसके ऊपर ध्यान दिया जा रहा है। और सबसे बड़ी बात है, सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है, काफी बड़ा है नहीं, काफी छोटा केंद्र शासित प्रदेश है, जिसकी वजह से वहां पर बहुत ज्यादा ध्यान नहीं दिया जा, जा पा रहा। इसका जो पूरा कुल क्षेत्रफल है वो बत्तीस स्क्वायर किलोमीटर है केवल, और इसमें टोटल छत्तीस आइलैंड्स हैं, छत्तीस द्वीप द्वीप जो है वो आपको देखने को मिलेंगे लक्षद्वीप में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद स्वच्छता ग्रीन लाइफ रेटिंग पहल, पर्यावरण का मतलब पर्यटन जो मंत्रालय है और जल शक्ति मंत्रालय जो है उन्होंने मिल करके इसकी शुरुआत करी है, जिसमें विश्व स्तर की स्वच्छता और स्वच्छता की सुविधाएं जो है वो प्रदान करने की बात यहाँ पे की जा रही है, ताकि क्योंकि देखो क्या होता है ना, पर्यटन स्थलों पर आपको पता है कि लोग भी कूड़ा खूब मचाते हैं, ऐसा तो है नहीं कि भारत के लोग बहुत समझदारी से काम करते हैं इसके ऊपर, ऐसा भी नहीं है। तो बहुत से लोग यहाँ पर जो है वो पर्यटन स्थलों पर बहुत गंदगी भी मचाते हैं। तो पर्यटन स्थलों पर सौंदर्य और स्वच्छता का ध्यान में रखते हुए पर्यटन की सुविधाओं को सही करने का पहल जो है वो स्वच्छता ग्रीन लाइफ रेटिंग पहल के नाम से जानी जाती है, ताकि हम लोग सारी जगह को साफ सुथरा बनाने में बहुत ज्यादा योगदान अपना दे सके। ऐसा ही अगला आता है made in India. Made in India की पहल तो आप जानते ही हो, मेक इन इंडिया पे कितना काम किया जा चुका है। तो आयुष मंत्रालय ने यहाँ पर दो मार्च 2024 को ओशन ग्रेस करके एक मेड इन इंडिया प्रोग्राम को यहाँ पर स्टार्ट करा है। ठीक है, ओशन ग्रेस एक करके जो है अभी स्टार्ट किया गया है। सो, ये पूरा आर्टिकल भी काफी इंपॉर्टेंट बन जाएगा हमारे लिए। ओशन ग्रेस, ठीक है, ग्रेस करके है, ग्रास तो नहीं कहेंगे इसको, आप इसको ग्रेस करके पढ़िएगा। तो ये एक टग है, या आप पढ़ोगे इधर, ये टग कहा जाता है, और ये ओशन ग्रेस उसका नाम है उस टग का। टग क्या है, बेसिकली एक शिप जैसा ही होता है, मैं आपको अगर शॉर्ट में बताऊं तो एक शिप जैसा ही दिखने वाला एक वेसल होता है। ठीक है, ये एक सिक्सटी टन का बोलार्ड पुल टग है जो यहाँ पर स्टार्ट किया गया ताकि तटीय यातायात के प्रबंधन को आसान किया जा सके। बंदरगाहों पे इस ओशन ग्रेस को तैनात किया गया है। ठीक है, भारत में पूरी तरीके से बनाया है, कोचिन शिपयार्ड ने इसको तैयार किया है, खुद से बनाया है, उसे हम कहते हैं यहाँ पर। ठीक है, अगला आर्टिकल देखेंगे। आपने अभी आईएनएस जटायु भी पढ़ा और ओशन टग ग्रेस के बारे में भी पढ़ा, ये सब दोनों याद रखिएगा। अगला आता है एशिया की सबसे बड़ी कोयला खदान। आपको याद है मैंने बताया था कि कोयले के मामले में हमारे कोयला मंत्रालय ने एक सी केयर ऐप को स्टार्ट करा है, याद आया कोयला के लिए? तो वैसे ही को, अब कोयला के बारे में एक और आर्टिकल आया तो मैंने सोचा कि वो रिवाइज करा दूं आपको। तो कोयला की सबसे बड़ी खदान south eastern coalfield limited जो है उसको बोला गया है। गेवरा खदान एशिया की सबसे बड़ी कोयला खदान बनने के लिए तैयार है, जो कि गेवरा खदान जो है ये बावन पॉइंट पांच मिलियन टन से बढ़कर सत्तर मिलियन टन प्रति वर्ष जो है यहाँ पर अपना कोयला की जो प्रस्तुति है वो कर सकती है। इसलिए इसके तहत इसको सबसे बड़ी कोयला खदान बोल दिया गया है। कोल माइन कहते हैं इसको इंग्लिश में, जो कि लार्जेस्ट बनने को अब पूरी तरीके से तैयार हो गई है। तो दिस इज इंपॉर्टेंट, पूछा जा सकता है ना इसके ऊपर। तो इस पे सीधा गेवरा माइन के ऊपर सवाल बन सकता है। यह है कहाँ? साउथ ईस्ट में है, है कहाँ पे? छत्तीसगढ़ में है ये गेवरा माइन, इस जगह का नाम है, ठीक है। इसकी लंबाई दस किलोमीटर, चौड़ाई चार किलोमीटर। कोई नहीं पूछेगा, ये सब नाम पूछे जाते हैं, कहाँ पर है छत्तीसगढ़ में, ये सब पूछा जाता है, ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अगला आता है आईआईटी दिल्ली में संगम एक प्लान है, डिजिटल ट्विन करके स्टार्ट किया गया, दूरसंचार विभाग ने इसको शुरुआत करी है आईआईटी दिल्ली में संगम डिजिटल ट्विन, डिजिटल ट्विन करके, जिसमें क्या होगा, अवसंरचनात्मक और प्रबंधन दोनों में ही बदलाव जो है वो लाने की पूरी पूरी कोशिश की जाएगी। अवसंरचनात्मक का अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर जो संरचना वाली चीजें होती हैं उस पर भी ध्यान दिया जाए, आधुनिकीकरण उसके अंदर लाया जाए, नवाचार लाया जाए, कार्रवाई की जाए और सहयोग बढ़ाया जाए। इन सब के तहत यहाँ पर एक डिजिटल ट्विन करके प्रोग्राम जो है इसकी शुरुआत की गई है। छोटा सा आर्टिकल है, याद रखिएगा। अगला है वर्ष दो हज़ार चौबीस का पहला नौसेना कमांडर सम्मेलन। मैंने आपको पहले भी बताया था कि भारतीय नौसेना ने वर्ष दो हज़ार चौबीस को नौसेना जो है पूरा एक साल करने की घोषणा करी है, तो वहां पर उनका उसी के तहत उनका पहला नौसेना कमांडर का सम्मेलन हुआ है। विचार विमर्श करने का एक मंच है जहाँ पे समुद्री सुरक्षा कैसे करनी है, पायरेट से अपने आप को कैसे बचाना है, उसके ऊपर जो है एक पूरी जो है ना फोरम डिस्कशन किया जाता है। तो इसे ही हम कहते हैं नौसेना कमांडर सम्मेलन, जो कि इस तरीके से किया गया है, ठीक है ना। सो इस तरीके से पूछा जा सकता है। इसमें चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ भी आते हैं। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ इस समय कौन है? लेफ्टिनेंट general अनिल चौहान। भारतीय सेना के प्रमुख, वायुसेना के प्रमुख, सारे लोग यहाँ पर इकट्ठा आते हैं और जो भी चुनौती आ रही है किस प्रकार से इसको सही कर सकते हैं, ये सब बातें करके इसमें डिसाइड करते हैं कि हम लोग किस तरीके से इसको सुधार सकते हैं, क्योंकि सुधारना बहुत जरूरी है ना, ठीक है। तो इस साल का पहला हो गया है पूरी तरीके से सम्मेलन, बढ़िया तरीके से पूरा हो गया। PIB में इसके बारे में काफी बड़ी खबर छपी थी कि पांच मार्च दो हज़ार चौबीस इसका प्रारंभ किया जा चुका है और ट्विन करियर ऑपरेशंस करके इसको स्टार्ट करेंगे। हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, वो भी यहाँ पर इन तीन दिवसीय कार्यक्रम के दौरान पूरा शामिल भी हुए थे। और सभी लोग यहाँ पर आकर के जो भी जो भी बाहर के जो केसेस चल रहे हैं, जैसे इसराइल और हमास के बीच में क्या चल रहा है, किस प्रकार से हम उसमें भूमिका कैसे निभा सकते हैं, वो सारी चीजों के ऊपर बैठकर डिस्कशन करें।
ऐसे ही अगला आता है सीडीओटी। सीडीओटी का स्वदेशी फाइबर क्वांटम कुंजी वितरण के ऊपर बात की जा रही है, क्वांटम कंप्यूटर के ऊपर। ठीक है, तो क्वांटम कंप्यूटिंग पे है ये वाला। अब आता है ये, ये तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, इस पे कई बार पूछा जा चुका है, अब आ, आने का चांस है इसके ऊपर, कलपक्कम के ऊपर। तमिलनाडु में स्थित है, भारत का पहला स्वदेशी फास्ट ब्रीडर रिएक्टर इसको बोला जाता है, जो कि 500 मेगावाट यहाँ पर जो है वो क्षमता रखता है। ठीक है भाई, तो ये भारत में कहाँ पे लोकेटेड है? तमिलनाडु में। तो ये वाला जो फास्ट ब्रीडिंग रिएक्टर है, इस पे सवाल आने का चांस है कि कौन सा है, पहली बात तो वो है कलपक्कम। ठीक है, दूसरा यहाँ पे ये पूछेगा कि भाई ये है क्या, तो ये न्यूक्लियर परमाणु ऊर्जा को जनरेट करता है। इसका एक प्रोटोटाइप, प्रोटोटाइप क्या होता है, एक अभी सैंपल तैयार किया है, तो भारत का सबसे उन्नत परमाणु रिएक्टर बन जाएगा ये। और इसके बाद एक बार चालू हो जाएगा तो भारत रूस के बाद वाणिज्यिक रूप से संचालित फास्ट ब्रीडर करने वाला दूसरा देश यहाँ पे बन जाएगा, क्योंकि रशिया ऑलरेडी इसको कर चुका है। इसके अंदर क्या इस्तेमाल किया जा रहा है, प्लूटोनियम और थोरियम यहाँ पे जो है वो इस्तेमाल किया जा रहा है। इसका प्रोटोटाइप तैयार हो चुका है। इसमें कैसा रिएक्टर है, फास्ट ब्रीडर रिएक्टर चेन्नई में जो स्थित है, यहाँ पर इसको इस्तेमाल किया गया है। तो भारत ऐसा करने वाला दूसरा देश बन जाएगा इसको तैयारी के बाद। ठीक है भाई, तो इस तरीके से इसको याद रखिएगा। वैसे अगर मैं बात करूं कि भाई सबसे बड़ा परमाणु ऊर्जा वाला जो संयंत्र है कहाँ पर बना हुआ है, तो वो भी तमिलनाडु में ही है, लेकिन कलपक्कम में नहीं है, कुडनकुलम में। वो कुडनकुलम में है, वो भी तमिलनाडु में है। ठीक है, ऐसे ही अगला आता है डीओटी का। डीओटी मतलब डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम, दूरसंचार विभाग। उन्होंने एक और अपना लॉन्च किया इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म जिसे कहते हैं, वो है डिजिटल इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म के नाम से इसको लॉन्च किया, ताकि जितने भी दूरसंचार के माध्यम से धोखाधड़ी की जाती है उसको रोकने में जो है वो सरकार भी लोगों की मदद कर सके। अगला ऐसे ही यहाँ पर प्रोग्राम है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आदित्य योजना। इसमें बहुत ज्यादा चांस है कि आदित्य योजना के ऊपर पूछा जा सकता है। ठीक है, ये आदित्य राव हैदरी मत समझ लेना कहीं कि आदित्य राव हैदरी की बात हो रही है भाई, जब से हीरा मंडी फेमस हुई है बहुत चर्चा हो रहा है आदित्य राव हैदरी का, तो आपको लगेगा कि मैं उन्हीं के बारे में पढ़ा रही हूँ, भाई ऐसा कोई स्कीम उनके नाम पे नहीं आई है भाई अभी। तो ये तो आदित्य स्कीम है, योजना है। तो आदित्य योजना जो है वो रक्षा मंत्रालय ने शुरुआत करी है ताकि रक्षा प्रौद्योगिकों प्रौद्योगिकों में नवाचार को प्रोत्साहित किया जा सके। जरूरी है ये चीज करना भी। देखो रक्षा में हमें क्या चाहिए, अगर हमें देश को अपना बचाना है, बढ़िया तरीके से रखना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, आधुनिक सशस्त्र बलों की जरूरत होगी। अगर सशस्त्र बल होंगे अपने पास तो आधुनिक तरीके से तो आसानी हो जाएगी ना लड़ने से किसी से भी। तो उसी के तहत आदित्य प्रोग्राम है, आप रक्षा में स्टार्टअप लेके आओ। लोग अगर इसमें कोई अच्छी पहल अपनी दिमाग में रखते हैं, सोचते हैं इसके ऊपर कुछ भी, तो लेके आए, उसमें अपने सोच लेकर के आए।
स्टार्टअप करो, नई नई चीजों का निर्माण करो। तो सरकार ने इस बात की परमिशन दे दी है कि भाई आप अपने निर्माण पूरी तरीके से कर सकते हो, आप बताओ क्या करना है। तो उसमें क्षमताओं को इकट्ठा करके इस चीज पूरे को लॉन्च किया। ठीक है भाई, तो ये आदित्य पूरा रक्षा मंत्रालय द्वारा शुरुआत की गई है इन सब चीजों को बढ़ावा देने के लिए। तो ये रक्षा मंत्रालय का याद रखिएगा। ऐसे ही भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण, ये मैं आपको पूरा करवा रही हूँ, इसको ध्यान से समझेंगे। अब एक सर्वेक्षण भी है जिसका नाम है भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण। भूविज्ञान आप समझ रहे होंगे कि भाई पूरा धरती को चेक करने का है, तो भारत का ही पूरा है। उसने पूरा भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण की भी एक वर्षगांठ थी वन सेवेंटी फोर्थ नंबर की, अठारह सौ इक्यावन में स्थापित किया गया था। तो वहां पर ही उन्होंने जो है, क्योंकि अभी इसी ने ही जियोलॉजिकल सर्वे जो ये है भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण, उन्होंने जम्मू कश्मीर में भी लिथियम को खोजा है। ऐसे ही उन्होंने लिथियम के साथ साथ यहाँ के अलावा लिथियम यहाँ पर भी खोजा है और राजस्थान में भी लिथियम खोजा है। क्योंकि लिथियम का इस्तेमाल क्या होता है, जितने भी हमारे इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट्स हैं, चाहे हम वो कंप्यूटर की बात करें, फोन की बात करें, लैपटॉप्स की बात करें, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बात करें, सब में लगती है ये। तो लिथियम जो है वो यहाँ पे इन्होंने ही खोज करी है और इन्होंने जो है हिमालयन क्षेत्र में हमें जो है विरा-, विरासत स्थलों की पहचान करी है। हिमाचल प्रदेश में शिवालिक जीवा-, जीवाश्म पार्क, सिक्किम में डोलोमाइट बक्सा संरचना बताई है। कुशल और सटीक खनिज अन्वेषण के लिए तैयारी करी है, नई नई बुद्धिमत्ता लेकर के आए हैं। ओडिशा के सुंदरबन जो इलाका है उड़ीसा में, सुंदरगढ़, सुंदरबन नहीं, सुंदरबन तो वेस्ट बंगाल में, पश्चिम बंगाल में है। तो इन्होंने यहाँ पर उड़ीसा के सुंदरगढ़ वन विभाग में कनिका रेंज में ब्राह्मणी नेचुरल आर्क के बारे में भी बोला है कि इसको भू विरासत स्थल घोषित करो। तो जियोलॉजिकल सर्वे या फिर भू, अ, वैज्ञानिक जो शे-, ये पूरा विभाग है, ये काफी सारे काम यहाँ पे कर सकती है। तो उसी के लिए आपको बताया है कि काफी सारे काम जो है वो यहाँ पर कर रही है। ठीक है, तो आप ये देख सकते हो, इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा जा सकता है। अगला है विश्व श्रवण दिवस। तीन मार्च को श्रवण दिवस मनाया जाता है, बहरेपन और श्रवण हानि को रोकने की जागरूकता बढ़ाने के लिए। इस बार की थीम देखो, वर्ष का जो वो है ना, कौन सा मंथ है वो पूछा जाता है और थीम पूछी जाती है। तो थीम का क्या है इसकी, मानसिकता बदलना, आइए कान और सुनने की देखभाल को सभी के लिए वास्तविकता बनाए, बहुत जरूरी है ये चीज भी। ऐसे ही स्टेनलेस स्टील के क्षेत्र में भारत ने पहली बार हरित हाइड्रोजन को लेकर के आए हैं। स्टेनलेस स्टील आपको पता ही है, स्टील का क्षेत्र जो है पूरा हिसार में स्थित है इनका पूरा। वहां पर उन्होंने ये बोला कि कार्बन उत्सर्जन जो हम करते आ रहे हैं उसको हम कम करने वाले हैं चौवन हजार टन जो है उसको सीओ टू उत्सर्जन को कम करना है यहाँ पर। तो हरित हाइड्रोजन मिशन यहाँ पे भी लाए हैं, जिसके लिए उन्होंने अच्छा खासा अलग अपना बजट भी रखा है ताकि वो कार्बन उत्सर्जन पे काम यहाँ पर कर सके बड़े पैमाने पर। तो ये है इसकी जानकारी। 2023 में पहली वो लॉन्च कर चुके थे इसको, लेकिन इसका लक्ष्य 2030 तक जाने वाला है। बड़े पैमाने पर हाइड्रोजन उत्पाद के उपयोग को कम, मतलब हाइड्रोजन कम से कम उत्सर्जित हो, इसके ऊपर उनको ध्यान देना सबसे ज्यादा जरूरी रहेगा। ठीक है, अगला है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। मेरे हिसाब से हर एक बच्चे को जो भी यहाँ पर एग्जाम की तैयारी कर रहा है वो इस फसल बीमा योजना योजना के जो टॉपिक है उसको जरूर जानता होगा। 2016 में लॉन्च की गई थी। फसल खराब होने पर जो बीमा योजना दी जाती है उसी के लिए है। किसानों को उनके जो भी प्रीमियम होगा उनके हिस्से के रूप में इकतीस हजार करोड़ रुपए से अधिक का दावा यहाँ पर देना की बात की गई है, जिसमें से एक लाख पचपन हजार मतलब एक लाख छप्पन हजार करोड़ जो है वो भुगतान ऑलरेडी किया जा चुका है। ठीक है, इन्होंने आपको याद रखिएगा ये कृषि के बीमा के लिए सम, समर्पित है पूरी। और इस योजना के अंतर्गत दिया क्या जाता है कि फसल अगर आपकी विफल हो जाती है किसी प्रकार, किसी भी कारण, सूखा या किसी भी और कारण की वजह से खराब हो जाती है, तो आपको वहां पर बीमा कवरेज जो है वो प्रदान की जाएगी, ताकि किसानों की आय पे कोई फर्क ना पड़े, किसानों को आय में यहाँ पर कोई भी समस्या ना हो। इसमें सारी प्रकार की फसलें आती हैं, खाद्य फसलें, गेहूं और चावल, तिलहन की फसलें, वार्षिक वाणिज्यिक बागवानी फसलें। बागवानी फसलें कौन सी होती हैं, जैसे कि आप इसमें मान के चलो वो वाली फसलें होती हैं जैसे कि ये चाय, कॉफी, रबड़, ये सब कुछ भी आता है। तो इस योजना के शुरू में ऋणी किसानों के लिए यहाँ पर अनिवार्य थी, किंतु अब खरीफ सीजन में भी इसको वैकल्पिक बना दिया गया ताकि किसानों को फसल का नुकसान ना जो है वो ना झेलना पड़े और वो जो नुकसान है वो सरकार झेल के किसानों को यहाँ पर पूरा पैसा वापस दे सके। ठीक है भाई, तो ये छोटा सा एक आर्टिकल था, इसको भी जरूर दिमाग में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है वेरी। ऐसे ही अब अगला आता है फिर से एक कोयले के ऊपर, कोयले का गैसीकरण। अभी आपको मैंने थोड़ी देर पहले कोयले के ऊपर जानकारी दी थी, पिछली वीडियो में बताया था कि सी केयर्स ऐप करके स्टार्ट की गई है, जिसने कोयले के ऊपर हमको जो है कोयले के जितने भी वर्कर्स वहां पे काम करते हैं उनके लिए बताया था। ऐसे ही मैंने आपको बताया कि कोयले का सबसे बड़ी गेरवा जो कोयला माइंस है छत्तीसगढ़ की, वो सबसे बड़ी यहाँ पर माइंस हो जाएंगी एशिया की। ऐसे ही कोयले का गैसीकरण है, देख रहा कोयला कितनी चीजों के लिए news में चल रहा है। अब कोयला और जल को सिनगैस में परिवर्तित करने की विधि जो है वो तैयार की जा रही है, क्योंकि कोयले को जलाने की तुलना में ये एक स्वच्छ विकल्प बोला जा रहा है कि इसको सिनगैस में परिवर्तित कर दूं। तो सरकार ने उसका गैसीकरण मिशन स्टार्ट करा है, तो इसमें स्वच्छ कोयले से शुरुआत कर दी गई है। लिग्नाइट गैसीकरण परियोजना के माध्यम से इसको शुरुआत करने की तैयारी की गई है और कोयला मंत्रालय ने ये बोला है कि कोयला गैसीकरण संयंत्रों की स्थापना के लिए जो है काफी सारे प्रस्तावों को यहाँ पर स्टार्ट करने की बात की जा रही है कि हम इसको अच्छे से प्रस्तावित करके शुरुआत कर सकते हैं। तो इसमें ये सारी चीजें बोली जा रही हैं।
ऐसे ही अगला आता है केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण। आप सभी लोग जानते हैं कि उपभोक्ता के लिए एक सबसे बड़ा अधिनियम एक्ट चल रहा है 2019 में, जो हमारी संसद पार्लियामेंट द्वारा पास किया गया था, तो वो उसी में ही है। अब वो जो है ये दिश, इसमें काफी दिशा निर्देश दिए गए हैं, उसमें विभिन्न कानूनों के तहत जो है वो जो भी गैर कानूनी गतिविधि होती है, गलत छाप लेते हो आप, ये बोलते हो कि हमारे इस पूरे में जो भी, अ, जो भी वो है ना कि जैसे कोई एक चीज होती है, आप गलत, आप, आप, आप कहते हो कि आपके इस उत्पाद में ये एक आइटम है लेकिन वो होता नहीं है, तो इस प्रकार की जितनी भी चीजें होती है गैर कानूनी गतिविधियाँ, उसका प्रचार करना, समर्थन करना, उस पर रोक लगाने के लिए बात की गई थी इसके अंदर। ऑनलाइन जुआ, सट्टेबाजी उत्पादों के विज्ञापनों को बढ़ावा देने के लिए उसे शामिल, उसमें ब-, मशहूर हस्ती आपको पता ही है कितने सब लोग उसमें शामिल होते हैं, जो कि ड्रीम इलेवन पे टीम बना बनाइए, ये करो वो करो, इस तरीके से बातें कहते हैं। तो यहाँ पर उपभोक्ता के पास अधिकार है और इसी के तहत ये पूरा बोला गया कि मीडिया और ऑनलाइन चीजों के ऊपर इसमें रोक टोक लगाई जाएगी। ठीक है भाई। अगला ऐसे वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, अरे बड़ा जरूरी है, मैं क्या ही बताऊं इसको। देखो भाई बहुत ध्यान से समझना मेरी बात। पर्यावरण के मामले में सबसे पहली जो बैठक होती है ना वो स्टॉकहोम में होती है। स्टॉकहोम में एक बहुत बड़ी बैठक होती है, सम्मेलन होता है। स्टॉकहोम कहाँ पर है? स्वीडन। तो स्वीडन के स्टॉकहोम में जब इसकी बहुत बड़ी बैठक होती है 1972 में, 5 जून को शुरू होती है, इसीलिए 5 जून को हम लोग एनवायरमेंट दिवस, पर्यावरण दिवस भी मनाते हैं। तो यहाँ पर क्या था, स्टॉकहोम में कॉन्फ्रेंस हुई, इसमें भारत भी गया था। इसकी अटेंड करने के बाद, कॉन्फ्रेंस पूरी अटेंड करने के बाद भारत ने अपने अपने जगह पर वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 को लागू किया। याद रखिएगा इस बात को कि इसमें कब लागू किया गया, बहुत बहुत जरूरी है ये चीज। ठीक है, इसमें क्या है, इसमें बता रहे हैं कि जितने भी जीवित अनुसूचित पशु हैं हमारे, उन पे कोई कब्जा कर लेता है, उनका हस्तांतरण करता है, उनके, उनका, उनका जो भी स्किन होती है उसको बेच देते हैं लोग, इस सबको यहाँ पर बचाया गया है। तो इसमें यह बोला गया है, इसमें यह आदेश दिया गया है कि किसी भी व्यक्ति या संगठन के पास अनुसूचित जाति प्र-, प्रजाति का जीवित नमूना हो तो उसे अपना स्वा-, अपना जो है पंजीकृत करवाना पड़ेगा। अपने किसी भी पेट एनिमल को आपको पंजीकृत करवाना पड़ेगा, तभी माना जाएगा कि आपके पास वो चीज है। ठीक है, मतलब वो पशु है आपके पास। और अगर आपने उसकी मृत्यु के बारे में बताना तो मृत्यु की सूचना देनी भी उस चीज के लिए अनिवार्य है। ठीक है, तो ये सब कुछ हमारे इसी एक्ट में जो है बताया गया, उसकी धारा 49 एम में इसके बारे में बताया गया। ये news में था ये आर्टिकल, इसीलिए 49 एम के बारे में आपको बताया जा रहा है कि ये सारी बातें कहाँ लिखी गई हैं, ये सारी की बातें कि भाई ये होना चाहिए और ऐसा होना चाहिए, वहां पे ये सब है, तो ये सब बातें इस, इस पूरे अधिनियम में 1972 के इस अधिनियम में एक एक बात को पूरा जिक्र किया गया है। बड़ा जरूरी है इसको ऐसे ही याद रखना। ठीक है, ऐसे ही बांध के लिए जो है यहाँ पर जल शक्ति मंत्रालय और भारतीय विज्ञान संस्थान ने अपना समझौता किया है, ठीक है। उसमें बांधों के लिए कहाँ निर्माण किया जाएगा और बांध के आसपास लोग जो रहते हैं उनका पुनर्निवास कहाँ किया जाएगा, पूरा उसके लिए परीक्षण और बांध, बांधों, बांधों का व्यापक जो है पूरा जोखिम मूल्यांकन यहाँ पर किया गया। तो ये एक आर्टिकल था, वैसे खैर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपने ज्योग्राफी में, भूगोल में पूरा इसके बारे में वैसे ही पढ़ लिया होगा, तो इसको इतना ही याद रखिए, उतना भी जरूरी है, मतलब इतना ही सही है, आप इतना भी अच्छे से इसको याद कर लेंगे तो ठीक है। तो ये आपके लिए काफी जरूरी रहेगा याद करना, इसको पढ़ लो। और इसके अलावा जितने भी आप देख रहे हो यहाँ पर वो सारी की सारी जो चीजें हैं वो आपको यहाँ पर कवर नहीं करवाई जाएंगी, वो आपको उसके लिए कवर करने के लिए पेड ग्रुप को ज्वाइन करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे अभी गोवा, गोवा के बारे में, अब मैं गोवा के बारे में आपको बताऊं तो गोवा हमारा राज्य कब बना? गोवा 19 दिसंबर 1961 में भारत का केंद्र शासित प्रदेश बनता है और बाद में आगे चल के 1987 में इसको राज्य का दर्जा मिलता है। क्यों तो क्या इससे पहले गोवा हमारा नहीं था? भाई बिल्कुल था, पर इस पे था तो भारत के ही भूक्षेत्र में आता था, पर इस पे कब्जा कौन किए बैठा था? पुर्तगाली इसका कब्जा किए बैठे थे, छोड़ के गए 1961 में। एक ऑपरेशन परफॉर्म किया गया था, ऑपरेशन विजय, जिसके बाद वो छोड़ के गए। तो वहां पर गोवा जो है वो अब एक राज्य बन चुका है, तो वहां पे विधानसभा भी है। तो वहां के विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों में अनुसूचित जनजातियों के प्रतिनिधित्व का दोबारा से चेक किया जा रहा है कि भाई उसमें क्या चेंज लेकर के आए जाएंगे। इसमें बोला गया कि चुनाव आयोग को जो है वो देखना है, परिसीमन आदेश के तहत ये बताना है कि वहां पर अनुसूचित जनजातियों की संख्या कितनी है, उसी हिसाब से अनुसूचित जनजातियों को यहाँ पर सीट का जो आलोचना, सीट का जो पूरा एक वो होता है ना आवंटन, वो यहाँ पे किया जाएगा। ये इसलिए गोवा राज्य, गोवा जो है वो न्यूज में था। तो आप लोगों को केवल गोवा नहीं पढ़ना है, गोवा के आसपास की जितनी भी चीजें हैं कि गोवा कब बना, कैसे था, वो सारी चीजें भी पढ़नी जानी, बिकॉज अगर आप सिर्फ इतना पढ़ के जाओगे तो सब फायदा नहीं है, इसमें और चीजें भी पूछी जाती है, ठीक है। तो केवल एक ही छोटी सी बात को नहीं पढ़ के जाना, उसमें आसपास की और भी जितनी बातें होती हैं उसको भी दिमाग में रख के जाना है। तो ये सारी बातें दिमाग में रखिए और ये सारी सारी जो चीजें हैं अभी इसके लिए आपको हमारा ग्रुप ज्वाइन करना पड़ेगा। आप लोगों से एक फिर से गुजारिश है कि आप सभी लोग वीडियो तो सुन ही रहे हैं, इसके साथ साथ ग्रुप को भी ज्वाइन करो ताकि आपकी सारी समस्याएं यहाँ पे दूर हो जाएं, आपको कोई भी करंट अफेयर के मामले में कोई भी प्रॉब्लम ना रहे। बिकॉज बच्चे, बहुत सारे बच्चे जो हैं वो योजना, कुरुक्षेत्र, PIB इसको तो पढ़ते ही पढ़ते हैं, क्योंकि इसको पढ़े बिना तो काम चल भी नहीं सकता है, इसको हमें पढ़ना ही पड़ेगा। तो इसके लिए आप लोगों को ये पूरा का पूरा जो टॉपिक है वो अच्छे से रट के जाना होगा। उसके लिए आपको पेड ग्रुप की जो ये वाली जो वीडियो है इसकी जरूरत पड़ेगी। तो आप सभी लोग इस वीडियो को देखें, पढ़ें, कंप्लीट करें।
और इसी तरीके से अपनी पढ़ाई को जारी रखें, कुछ भी इसमें छोड़े नहीं, और यही पूछा जाएगा जो पूछा जाएगा, ठीक है। एग्जाम में सीधा सवाल जो बनते हैं वो यहीं से ही बनते हैं, तो इसको कंप्लीट कीजिए। बाकी आप सभी लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद। अपनी पढ़ाई इसी प्रकार से करते रहिए, कुछ भी मत छोड़िएगा पढ़ाई में, सभी चीजें हमारे लिए बेहद जरूरी हैं, सभी कुछ पढ़ना उसी प्रकार से जरूरी है। जय हिंद।